हेलो दोस्तों, आज हम लोग रिमझिम भाग पाँच हिंदी के पाठ चार नन्हा फनकार पाठ में आए हुए प्रश्न और उनके उत्तर करेंगे। तो आइए दोस्तों, प्रश्न फर्स्ट, मासा अल्लाह, यह घंटियाँ कितनी सुंदर हैं, तुमने खुद बनाई है। बादशाह अकबर ने यह बात किस लिए कही होगी? इसका उत्तर है, बादशाह अकबर को यकीन नहीं था कि दस साल का बच्चा केशव इतनी सुंदर घंटियाँ बना सकता है। प्रश्न टू, अकबर को पहरेदार की दखलंदाजी अच्छी क्यों नहीं लगी? उत्तर, अकबर को पहरेदार की दखलंदाजी इसलिए अच्छी नहीं लगी क्योंकि वह नन्हे केशव से इत्मीनान से बात करना चाहते थे और उसके हुनर के बारे में विस्तार से जानना चाहते थे। प्रश्न थर्ड, केशव दस साल का है, क्या उसकी उम्र के बच्चों को इस तरह के काम से जुड़ना ठीक है? उत्तर, केशव की उम्र के बच्चों को पढ़ना और खेलना आवश्यक है। इस उम्र में काम से जुड़ने पर उनका समुचित विकास नहीं हो पाएगा। फोर, अकबर ने जब नक्काशी सीखना चाहा तो केशव ने उन्हें संदेह भरी नज़रों से क्यों देखा? उत्तर, अकबर ने जब नक्काशी सीखना चाहा तो केशव को यकीन नहीं हुआ कि बादशाह अन्य जरूरी काम छोड़कर नक्काशी सीखेंगे, इसलिए उसने अकबर को संदेह भरी नज़रों से देखा। फाइव, प्रश्न फाइव, लगता है कोई बहुत बड़ा आदमी है, यहाँ पर बड़े आदमी से केशव का क्या मतलब है? उत्तर, बड़े आदमी से केशव का अर्थ धनवान व्यक्ति से है, क्योंकि उसने राजा अकबर की महँगी वेशभूषा देखकर सोचा था।
प्रश्न सिक्स, केशव सबसे बार बार क्या कहता होगा? उत्तर, केशव सबसे कहता होगा कि बादशाह अकबर मुझसे मिलने आए थे, उन्होंने मेरे काम की तारीफ की। प्रश्न सेवन, नन्हा फनकार कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है या क्या सीख मिलती है? इसका उत्तर होगा दोस्तों, हमें ऊंच नीच का भेदभाव नहीं करना चाहिए। सेकंड, लगन और परिश्रम से अपना कार्य करना चाहिए। थर्ड, हमेशा आत्मविश्वास बनाए रखना चाहिए। फोर, समाज में सभी का सम्मान करना चाहिए। प्रश्न एट, नन्हा फनकार कहानी का उद्देश्य क्या है? इसका उत्तर है बच्चों, हमें सदा व्यवहार कुशल रहना चाहिए, हमेशा कुछ नया सीखने के लिए तत्पर रहना चाहिए ताकि अपने जीवन में आए शुभ अवसरों से हम वंचित ना हो सकें। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।